नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। अगर आप pyaj ki kheti करते हैं या प्याज को स्टोरेज कर रखें तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपके लिए काफ़ी खुशखबरी है कि इस वर्ष प्याज की कीमतें काफ़ी ज़्यादा बढ़ने वाली हैं। कृषि की एक बहुत बड़ी रिपोर्ट के अनुसार जो हमें जानकारी मिली है उसमें यह दावा किया गया है कि प्याज की जो कीमतें हैं वो इस वर्ष काफ़ी ज़्यादा बढ़ने वाली हैं। पिछले जो गत वर्षों में प्याज की कीमत रही है उससे अधिक इसमें आपको बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। अगर आप pyaj ki kheti करना सोच रहे हैं तो pyaj ki kheti ज़रूर करें, आपको अधिक मुनाफा हो सकता है। जैसा कि इस चैनल पर मैं प्याज से संबंधित, खेती बागवानी से संबंधित सभी प्रकार के वीडियो लाता रहता हूं, तो इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं ताकि अगला आने वाला वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिल सके। और इस वर्ष अगर आपने प्याज को स्टोरेज कर रखा है तो थोड़ा और लंबे समय तक, एक दो महीने आप रोक कर देखिए, क्योंकि अक्टूबर से नवंबर के बीच में इसकी मार्केट रेट काफ़ी अच्छी हो सकती है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस वर्ष जो प्याज की फसल है वो काफ़ी ज़्यादा प्रभावित रही है। जल भराव के कारण, पानी अधिक होने के कारण, बारिश अधिक होने से कई सारे किसान भाइयों की फसल बिल्कुल बर्बाद हो गई है। कई सारे ऐसे रोग हैं जो हमारी फसल को काफ़ी नुकसान पहुंचाए हैं, जिससे कि फसल मार्केट में अच्छे से नहीं पहुंच पा रही है। तो इस कारण से भी इस वर्ष जो मार्केट है वो काफ़ी तेज़ दिखने वाली है। वहीं जो महाराष्ट्र में प्याज की रोपाई के समय आने वाली चुनौतियों के कारण 2021 के लिए जो प्याज की कीमत है वो तीस रुपये प्रति किलो के हिसाब से हो गई है। और आगे चल कर के जो अक्टूबर नवंबर की बात की जाए तो और अधिक इसकी प्याज की रेट हो जाएगी। किसान दोस्तों, आने वाले दिनों में प्याज की कीमतें काफ़ी ज़्यादा बढ़ने वाली हैं। तो अगर आपने प्याज को स्टोरेज कर रखा है तो एक दो महीने और आप वेट कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी अधिक उछाल आने वाली है प्याज मार्केट रेट में। तो इसको आप ध्यान में रखते हुए अभी स्टोरेज रखें। अगर आप pyaj ki kheti करना चाहते हैं तो ज़रूर pyaj ki kheti करें, क्योंकि इससे जुड़ी जानकारी हम समय-समय पर आपको देते रहते हैं। कौन सी वैरायटी आपको चयन करनी चाहिए, कितना स्टोरेज रहता है, क्या-क्या आपके लिए खास ज़रूरी बातें होती हैं, कैसे आप अधिक पैदावार ले सकते हैं, इन सभी जानकारियों से जुड़े वीडियो चैनल के माध्यम से आपको समय-समय पर मिलते रहेंगे। बस आपको चैनल को सब्सक्राइब करना और घंटी के निशान को प्रेस करना है ताकि सबसे पहले अगला आने वाला वीडियो आपको देखने को मिल सके। दोस्तों, जानकारी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में अगली और अच्छी जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।